दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, देश भर में Corona वायरस के फैलने की वजह से Lockdown की अवधि बढ़ा दी गई है। पहले यह अवधि 25 मार्च से लेकर के 14 अप्रैल तक थी, लेकिन 14 अप्रैल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फिर से इसकी अवधि बढ़ा करके 3 मई तक कर दी है। इस दौरान कई लोगों को हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी रिन्यू करवाना होगा, कई लोगों को third party motor insurance premium policy renew कराना होगा, लेकिन Lockdown की वजह से वो पॉलिसी रिन्यू नहीं करवा पा रहे होंगे। तो ऐसे में जो लोग परेशान हैं, जो लोग टेंशन में हैं, उनको केंद्र सरकार ने राहत दी है। तो क्या है राहत, इस एपिसोड में मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो पहली राहत उनके लिए जिनको थर्ड पार्टी मोटर बीमा पॉलिसी रिन्यू करवाना है। यदि वर्तमान अनिवार्य थर्ड पार्टी मोटर बीमा पॉलिसी की निर्धारित अवधि 25 मार्च और 3 मई के बीच समाप्त हो रही है और पॉलिसी धारक अपनी पॉलिसी का नवीकरण नहीं कर पा रहे हैं, तो अब 15 मई तक अपनी मोटर बीमा पॉलिसी का नवीकरण करा सकते हैं। अब हेल्थ इंश्योरेंस वालों के लिए क्या राहत है? यदि स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी की तय अवधि जल्द समाप्त होने वाली है और इसका नवीकरण 25 मार्च से लेकर के 3 मई तक होना निर्धारित है, तो अब पॉलिसी धारक 15 मई तक अपनी पॉलिसी का नवीकरण करा सकते हैं। इसका मतलब है कि 25 मार्च से 3 मई के बीच जिन हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी और third party motor insurance policy का प्रीमियम जमा होना था, अब उन्हें 15 मई तक भरा जा सकेगा। तो ये बड़ी राहत है। वित्त मंत्रालय ने 15 अप्रैल को इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। आपको बता दूं कि जब सरकार अधिसूचना जारी कर देती है किसी के बारे में, इसका मतलब ये होता है कि वो जो कानून है या जो नियम है वो लागू हो जाता है और इसका फायदा आम पब्लिक उठा सकते हैं। इसके पहले 25 मार्च से 14 अप्रैल के बीच की अवधि में लैप्स हो रही पॉलिसियों के लिए रिन्यूअल की तारीख को 21 अप्रैल तक बढ़ाया गया था। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि ये जो तारीख बढ़ाई गई है, आखिर इसकी जरूरत क्या थी। आमतौर पर इस तरह की पॉलिसियों का रिन्यूअल नहीं कराने पर वो लैप्स हो जाती है। हेल्थ इंश्योरेंस के मामले में रिन्यूअल के लिए 15 से 30 दिनों का ग्रेस पीरियड मिलता है, लेकिन इस अवधि के दौरान पॉलिसी धारक कवर नहीं होता है। मतलब ग्रेस पीरियड में अगर आप प्रीमियम भर रहे हैं और उस दौरान अगर आपके साथ कुछ हो जाता है तो आपका क्लेम कैंसिल हो सकता है।
साथ ही साथ ग्रेस पीरियड के दौरान पॉलिसी धारक इलाज के खर्च पर कोई क्लेम नहीं कर सकता, इसका मतलब ये हो गया। इसके बाद भी प्रीमियम का भुगतान नहीं करने पर पॉलिसी लैप्स हो जाती है। इसके बाद आपको नई पॉलिसी खरीदने की जरूरत पड़ती है। इससे आप कमाए गए बोनस को भी खो देते हैं। यही नहीं, कुछ खास तरह की बीमारियों के कवर के मामले में वेटिंग पीरियड का दोबारा इंतजार करना पड़ता है। यानी अगर आप निर्धारित तिथि पर हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी रिन्यूअल नहीं करवाते हैं तो आपको कई सारे नुकसान होते हैं। इसलिए सरकार ने हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी को रिन्यूअल करने की जो अवधि है उसे बढ़ाकर 15 मई कर दिया है सरकार ने। ये तो हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी की बात हो गई। अब third party motor insurance policy का रिन्यूअल नहीं कराने पर क्या नुकसान होता है? तय तारीख पर रिन्यू नहीं कराने पर थर्ड पार्टी मोटर इंश्योरेंस भी लैप्स हो जाता है। ऐसे में किसी दूसरे व्यक्ति को वाहन से नुकसान पहुंचने पर इसकी पेनाल्टी और मुआवजे का भुगतान करने की जिम्मेदारी वाहन मालिक पर आ जाती है। थर्ड पार्टी मोटर इंश्योरेंस लेना जरूरी भी है। थर्ड पार्टी मोटर इंश्योरेंस के बगैर वाहन चलाने पर 2000 तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। थर्ड पार्टी इंश्योरेंस नहीं रहने के दौरान अगर किसी के वाहन से किसी दूसरे की कार या संपत्ति को नुकसान होता है तो वह कवर नहीं होगा। इस मामले में पूरा जुर्माना वाहन मालिक को देना पड़ेगा। तो देखिए, समय पर हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी या फिर third party motor insurance policy renewal नहीं कराने के कई सारे नुकसान होते हैं। तो सरकार ने इसी को समझते हुए 25 मार्च से लेकर के 3 मई तक जो पॉलिसी रिन्यू करवाना था, अगर Lockdown की वजह से रिन्यू नहीं हो पा रहा है तो 15 मई तक रिन्यू करा सकते हैं। तो ये बहुत बड़ी राहत है। तो आज इतना ही, नमस्कार।